Class nine math chapter two polynomial exercise 2.5 का फर्स्ट क्वेश्चन है, use suitable identities to find the following product. Suitable identity का यूज़ करके हमने इनका प्रोडक्ट निकालना है, इन दोनों का प्रोडक्ट निकालना है। सीधी मल्टीप्लाई भी हम कर सकते हैं, मगर सीधी मल्टीप्लाई हमने नहीं करनी क्योंकि इसने आइडेंटिटी का यूज़ करके कहा है कि इसका प्रोडक्ट निकालो। पिछले वीडियो में हम इन आइडेंटिटीज़ के बारे में हम कर चुके हैं, हमने एट आइडेंटिटी के बारे में पढ़ा था, तो आप ये एक्सरसाइज करने से पहले उस वीडियो को ज़रूर देखें आइडेंटिटीज़ वाला, फिर आप इस एक्सरसाइज को करें और उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फर्स्ट है इसका x plus four into x plus ten. इसको हम कैसे करेंगे, कौन सी आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे, तो हमने ये लिख लिया। तो यूजिंग आइडेंटिटी, इस आइडेंटिटी का हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आठ जो आइडेंटिटीज़ हमने की थी उसमें से ये फोर्थ आइडेंटिटी इसमें लग रही है। कैसे, देखो x की जगह तो x है, x की जगह तो क्या है, x ही है, और जो a है उसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, फोर, और जो b है उसकी वैल्यू दे रखी है हमें टेन, ठीक है। तो x की जगह x ही है, x प्लस ए, ठीक है, इंटू एक्स प्लस बी, ठीक है। तो x क्या है, x ही है, a की वैल्यू फोर है और b की वैल्यू क्या है, टेन है। तो हम ये वाली आइडेंटिटी लगा सकते हैं। देखो ये इससे ही मैच हो रही है, x plus a into x plus b, ये किसके इक्वल होती है, x square plus a plus b into x plus a b. अब देखो यहाँ पे लिख दो जो हमने निकालनी है, ये चीज़ निकालनी है, x plus four into x plus ten equal to किसके इक्वल हो जाएगा, आइडेंटिटी लगा दो, एक्स स्क्वेयर, एक्स क्या है यहाँ पे, एक्स ही है, तो हमने एक्स का कर दिया स्क्वेयर, ठीक है। एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स ही है, जब इससे कंपेयर करेंगे हम तो एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स ही है। अब एक प्लस का साइन डालो, ए प्लस बी, ए क्या है, फोर है, ए क्या है हमने, फोर है, ए फोर है, और बी क्या है, टेन है, तो फोर प्लस टेन, और एक्स क्या है, एक्स एक्स ही है इस केस में, तो एक्स की जगह एक्स ही लगाएंगे, प्लस ए बी, ए की वैल्यू कितनी है, फोर है, और बी कितना है, टेन है, ठीक है। तो एक्स का स्क्वायर तो एक्स का स्क्वायर ही होता है, लिख दिया हमने, ten plus four fourteen, fourteen को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टीन एक्स आ जाएगा, और टेन फोर जा फोर्टी, तो ये हमारे पास आ गया फोर्टी। तो इसकी मल्टीप्लाई जब हम करेंगे, आइडेंटिटी से करेंगे, तो हमारे पास क्या प्रोडक्ट आएगा, x square plus fourteen x plus forty. बिल्कुल ईजी क्वेश्चन था।
सेकंड का सेकंड है x plus eight into x minus ten. इसमें भी सेम वही आइडेंटिटी लगाएंगे, x plus a into x plus b equal to x square plus a plus b into x plus a b. अब देखो क्या करेंगे, अब आप कहोगे इसमें तो प्लस है, इसमें माइनस है, इसमें ये आइडेंटिटी कैसे लग गई, तो हम ऐसे कर सकते हैं, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, एक्स प्लस एट तो ऐसे लिख दिया हमने, और इस चीज़ को हम कैसे लिख सकते हैं, एक्स प्लस ऐसे माइनस टेन हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये अब इससे इसके साथ ये कंपेयर हो जाएगा, एक्स की जगह तो क्या है, एक्स की जगह एक्स ही है, ए क्या है, ए की वैल्यू क्या है, एट है, और बी की वैल्यू क्या है हमारे पास, माइनस टेन है, ठीक है। ये ए है और ये बी क्या है, माइनस टेन है, और एक्स की जगह एक्स ही है। तो आप लगाओ x plus eight into x minus ten equal to किसके इक्वल हो जाएगा ये, एक्स स्क्वायर, एक्स की जगह एक्स ही था, एक्स का स्क्वायर कर दिया, ए प्लस बी, ए क्या है एट है और बी क्या है माइनस टेन है, इंटू एक्स, तो एक्स तो एक्स ही है, एक्स ही लिख दिया इसलिए, प्लस ए बी यानी कि ए इंटू बी यानी कि एट मल्टीप्लाई माइनस टेन, तो एक्स स्क्वायर आ गए तो, और टेन में से एट माइनस का टेन है और प्लस का एट है, तो हमारे पास बचेगा माइनस का टू, और माइनस के टू को जब एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का टू एक्स आएगा, और इन दोनों की मल्टीप्लाई क्या आएगी, माइनस का एटी। तो ये हमारे पास इसका आंसर आ गया। अब इसका थर्ड पार्ट है, ये भी ऐसे ही है, three x plus four into three x minus five, ठीक है। इसमें भी ये आइडेंटिटी लगेगी, x plus a into x plus b, ये वाली आइडेंटिटी लगेगी। देखो कैसे, अब ये माइनस था, पहले इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये तो प्लस कर दिया, और हम इसको ऐसे लिख सकते हैं थ्री एक्स प्लस ऐसे माइनस फाइव करके हम ऐसे इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब क्या है भाई, ए की जगह एक्स की जगह क्या है, अब एक्स की वैल्यू क्या है, अब थ्री एक्स है, ठीक है, ध्यान रखना एक्स क्या है अब थ्री एक्स है, और ए क्या है, ए है हमारे पास फोर, और बी क्या है, बी है हमारे पास माइनस फाइव। अगर इस फॉर्मूले से हम, इस आइडेंटिटी से अगर हम इसको कंपेयर करते हैं, ठीक है, आइडेंटिटी से कंपेयर करेंगे तो x क्या है थ्री एक्स है, ए क्या है फोर है, और b क्या है माइनस फाइव। तो three x plus four into three x minus five equal to किसके इक्वल हो जाएगा, is equal to x square. X क्या है हमारे पास थ्री एक्स है, तो यहाँ पे हम थ्री एक्स रखेंगे, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस ए क्या है फोर, फोर और बी क्या है माइनस फाइव, ठीक है, और एक्स क्या है, एक्स की वैल्यू क्या है थ्री एक्स, तो यहाँ पे हम थ्री एक्स रखेंगे इंटू प्लस ए बी यानी कि फोर मल्टीप्लाई माइनस फाइव, ठीक है। अब थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन होता है, और एक्स का स्क्वायर तो एक्स का स्क्वायर होता है, जब इसको खोलेंगे तो क्या आएगा नाइन एक्स स्क्वायर।
अब माइनस का फाइव है और प्लस का फोर है, बचेगा हमारे पास माइनस का वन। माइनस के वन को जब हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एक्स से तो हमारे पास आएगा माइनस का थ्री एक्स। ये क्या है? थ्री एक्स था। और फोर फाइव जा ट्वेंटी प्लस और माइनस की मल्टीप्लाई माइनस आएगी, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन करना है। अब फर्स्ट का फोर्थ देखो, y square plus three by two into y square minus three by two. अब देखो इसमें कौन सी आइडेंटिटी लगेगी। देखो पहले वाला सेम है वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर, और ये वाला भी सेम है three by two three by two, मगर किसका साइन प्लस और माइनस का साइन अलग अलग है, बाकी सारी चीज़ सेम है, ठीक है। तो हम ये वाली आइडेंटिटी लगा सकते हैं, A plus B into A minus B, A A same B B same, और ये प्लस है और ये इधर माइनस है, सेम ऐसे ही लग रहा है ना ये, तो यही वाली आइडेंटिटी लगा दी, A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square होता है, ठीक है। तो हमने ये आइडेंटिटी लगा दी, ये लिखो y square plus three by two into y square minus three by two, हमने आइडेंटिटी लगाई A square minus B square. A क्या है यहाँ पर, ए है हमारे पास वाई स्क्वायर और बी क्या है, बी है हमारे पास थ्री बाई टू, ठीक है। तो ए स्क्वायर यानी कि वाई स्क्वायर का स्क्वायर, ए की वैल्यू क्या थी, वाई स्क्वायर थी, यानी वाई स्क्वायर का स्क्वायर, और बी स्क्वायर यानी कि बी की वैल्यू क्या थी, three by two, three by two का स्क्वायर। तो वाई स्क्वायर का स्क्वायर जब हमने किया y raise to power four आ गया, और जब थ्री बाई टू का स्क्वायर करेंगे, थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन आएगा, और टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, तो क्या आ गया नाइन बाई फोर। तो हमारा क्या आंसर आया, y y raise to power four minus nine by four. अब इसका फर्स्ट का फिफ्थ पार्ट है थ्री माइनस टू एक्स और थ्री प्लस टू एक्स। अब देखो थ्री थ्री सेम और two x two x same, बस माइनस और प्लस का फ़र्क है, तो ये इसमें भी ये आइडेंटिटी लगेगी, A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square, ठीक है। अब इसने उल्टा करके लिख दिया, ये ऐसे लिख दिया ए माइनस बी इंटू, ये बात तो वही है, A minus B into A plus B, बात तो वही है, ये भी क्या होता है A square minus B square ही होता है, ठीक है। घुमा के लिख दिया, जैसे फोर मल्टीप्लाई फाइव है ट्वेंटी आएगा, और फाइव मल्टीप्लाई फोर भी तो ट्वेंटी आएगा, इसने उल्टा लिख दिया इसको, कोई बात नहीं, यही आइडेंटिटी लगेगी। तो यहाँ पर एक्स क्या है, ए क्या है, ए है यहाँ पर थ्री, ठीक है, ए थ्री है, और बी क्या है, बी है हमारे पास कितना, टू एक्स, बी क्या है टू एक्स। तो अब लगाओ identity, A plus B into A minus B equal to A square minus B square. तो ये three minus two x into three plus two x equal to A square minus B square, यानी कि थ्री का स्क्वायर, ए क्या था हमारे पास थ्री, थ्री का स्क्वायर कर दिया, और बी क्या था टू एक्स, टू एक्स का स्क्वायर कर दिया, थ्री का स्क्वायर नाइन है, और जब टू एक्स का स्क्वायर करेंगे, टू का स्क्वायर तो फोर होता है और एक्स का स्क्वायर एक्स का स्क्वायर ही होता है, तो हमारे पास क्या आंसर आया इसका, nine minus four x square.
अब क्वेश्चन टू है इसका, evaluate the following product without multiplying directly. ये प्रोडक्ट हमने निकालना है और मल्टीप्लाई बिना किए निकालना है। एक तो सीधा हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, 103 को 107 से मल्टीप्लाई कर दिया और आंसर निकाल दिया। हम इसके आइडेंटिटी बनाएंगे, फिर इसको हमने करना है। तो 103 मल्टीप्लाई 107, तो 103 को हम कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस 3 लिख सकते हैं। तो 100 प्लस 3 103 ही होता है। ऐसे ही हंड्रेड प्लस वन हंड्रेड सेवन को 100 प्लस हमने 7 लिख दिया, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, पर ये आइडेंटिटी बन गई कैसे, एक्स एक्स और ये क्या है ए और ये क्या है बी, ठीक है। तो x plus A into x plus B वाली आइडेंटिटी बन गई। एक्स क्या है 100 है और ए क्या है 3 है और बी क्या है हमारे पास 7 है। तो using identity x plus A into x plus B is equal to x square plus A plus B into x plus A B. तो ये था, ये थी हमारे पास। एक्स की जगह क्या रखेंगे हम, 100 रखेंगे, 100 का square plus A plus B यानी कि 3 प्लस 7, ए थ्री था और बी कितना था 7 था, इंटू एक्स और एक्स क्या है 100 है, यहाँ पे 100 रख दिया, प्लस ए इंटू बी यानी कि ए क्या है 3 है और बी क्या है 7 है, ठीक है। तो 100 का जब स्क्वायर किया तो हमारे पास 10,000 आ गया और 7 प्लस 3 10 होता है और 10 की मल्टीप्लाई जब 100 से की, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ गया 1000 आ गया और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। इन तीनों को जब हमने प्लस किया तो हमारे पास आया 11021, ये हमारा क्या आ गया आंसर आ गया, ठीक है। एक तो हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते थे ऐसे करके, ठीक है, आंसर निकाल सकते थे, मगर ऐसे नहीं करना था, हमने आइडेंटिटी का यूज़ करके निकालना था इसको। ऐसी नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी इसी आइडेंटिटी का हम यूज़ कर लेंगे। 95 को हम कैसे लिख सकते हैं, ठीक है, 95 को हम 100 माइनस फाइव लिख सकते हैं, क्योंकि 100 माइनस फाइव क्या होता है 95 होता है। और 96 को 100 माइनस फोर लिख सकते हैं, क्योंकि 100 माइनस फोर क्या होता है 96। अब वही बन गई भाई, ये x है, ये भी x है, ये a है और ये क्या है b है। तो x plus ए और x plus into x plus B, ये वाली आइडेंटिटी हमने लगा दी, ठीक है। अब आप कहोगे ये तो माइनस है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, 100 प्लस ऐसे माइनस ऐसे हम इसको लिख सकते हैं, और इसको भी हम ऐसे लिख सकते हैं 100 प्लस माइनस फोर, ठीक है। तो यहाँ पे भाई x क्या है, x क्या है यहाँ पे 100 है, और a की वैल्यू क्या है यहाँ पे, a की वैल्यू है माइनस फाइव और b की वैल्यू क्या है हमारे पास माइनस फोर, ठीक है। अब इसको आसानी से कर सकते हैं, आइडेंटिटी लगा दो, x plus A into x plus B इसके इक्वल होता है। अब रखो इसमें वैल्यू, x क्या है 100 है, 100 का स्क्वायर आ गया, a क्या है माइनस फाइव, बी क्या है माइनस फोर, एक्स क्या है माइनस हंड्रेड और प्लस ए इंटू बी यानी कि minus five multiply minus four, hundred का स्क्वायर ये कर दिया हमने टेन थाउजेंड माइनस फाइव और माइनस फोर माइनस नाइन होता है मल्टीप्लाई हंड्रेड और फाइव फोर जा ट्वेंटी माइनस माइनस की मल्टीप्लाई प्लस, ठीक है। तो ये टेन थाउजेंड और ये इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे नाइन हंड्रेड आ जाएगा माइनस का और ये प्लस ट्वेंटी, टेन थाउजेंड और ट्वेंटी को हमने ऐड किया तो हमारे पास ये आ गया। इसमें से नाइन हंड्रेड माइनस करेंगे जब तो हमारे पास आंसर आएगा नाइन वन टू ज़ीरो। तो इजी क्वेश्चन था। अब सेकंड का थर्ड पार्ट है one zero four multiply ninety six. तो वन जीरो फोर को हमने लिख लिया हंड्रेड प्लस फोर और नाइन्टी सिक्स को हमने लिख लिया हंड्रेड माइनस फोर। अब देखो ये, ये ए है, ये भी ए है, सेम है, hundred hundred same, four four same, plus और माइनस का फ़र्क है बस, यानी कि ए प्लस बी और ए माइनस बी वाला फार्मूला इसमें लग जाएगा, आइडेंटिटी लग जाएगी। A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square, यानी कि ए क्या है हमारे पास यहाँ पे, हमारे पास है हंड्रेड और बी क्या है हमारे पास यहाँ पे है फोर, ठीक है। तो A plus B into A minus B क्या होता है, A square minus B square. तो इसमें रखो तो हमारे पास क्या आएगा, हंड्रेड का स्क्वायर माइनस ये किसके इक्वल हो जाएगा, ऐसे लिख लो इसको, हंड्रेड प्लस फोर और ये हंड्रेड माइनस फोर, ठीक है। तो A square minus B square यानी कि ए क्या है, हंड्रेड है, हंड्रेड का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर, बी का स्क्वायर यानी कि फोर का स्क्वायर। तो हंड्रेड का स्क्वायर किया तो हमारे पास आया टेन थाउजेंड और फोर का स्क्वायर किया तो हमारे पास आया सिक्सटीन। टेन थाउजेंड में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा नाइन नाइन एट फोर, ठीक है। तो इस तरह से हमने ये दो क्वेश्चन इसके कंप्लीट कर लिए हैं।